Hello everyone, welcome back. तो हम अप्रैल 9th की जो SHIFT 1 थी मैथ्स की, उसके मेमोरी बेस्ड क्वेश्चंस आज डिस्कस करेंगे, कुछ टिप्स देखेंगे, एनालिसिस देखेंगे और देखेंगे क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या नए कंसेप्ट अपन इसके अंदर सीख सकते हैं या रिवाइज कर सकते हैं। सबसे पहले फर्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। तो लाइट की रिफ्लेक्शन प्रॉपर्टी और पैरेललोग्राम की डायगोनल्स बाइसेक्ट करते हैं, इस प्रॉपर्टी का यूज हो रहा है। तो बोल रहा है लाइट जो है वो आ रही है 1,2 से, तो ठीक है 1,2 से आने दो, और रिफ्लेक्ट करती है कहाँ पे रिफ्लेक्ट करती है, एक्स एक्सिस पे। ये वाला पॉइंट है क्यू, है ना, पॉइंट पी से आ रही है, क्यू पे रिफ्लेक्ट कर रही है, एक्स एक्सिस है, और रिफ्लेक्ट होके कहाँ से पास कर रही है, आर से, और आर पॉइंट भी हमें दे रखा है, यह है 3,4। तो हमें एस पॉइंट निकालना है, ये सामने वाला जिसको इन्होंने एच कॉमा के बोल रखा है, ये एस पॉइंट। तो इसके लिए बेटा ऐसा करो कि क्यू निकाल लो, एक बार क्यू निकाल लिया तो क्या हो जाएगा, पी आर ऑपोजिट पॉइंट है डायगोनल के, क्यू एस ऑपोजिट पॉइंट है, तो मिड पॉइंट सेम होता है क्योंकि डायगोनल बाइसेक्ट करते हैं, मतलब कि P plus R by two जो होगा वो S plus Q by two के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, अपन ऐसा बोल सकते हैं। अब क्यू कैसे निकालेंगे, क्योंकि एक्स एक्सिस मिरर है, वाई बराबर जीरो, तो आप इस पॉइंट की एक्स एक्सिस के अंदर इमेज ले लो, ये शॉर्टकट है। तो अगर अपन एक्स एक्सिस में इमेज लेंगे तो इसका वाई कोऑर्डिनेट जो होगा वो चेंज हो जाएगा, ये बन जाएगा वन कॉमा माइनस टू। अब अपन क्या करेंगे, टू पॉइंट फॉर्म से ये इक्वेशन निकाल देंगे, यही रिफ्लेक्टेड रे की इक्वेशन होगी। आप वन कॉमा माइनस टू और थ्री कॉमा फोर से क्या करेंगे, लाइन की इक्वेशन निकाल लेंगे। वो लाइन जहां पर इस मिरर को कट करेगी, इस एक्स एक्सिस को, वाई बराबर जीरो को, वो आपका क्यू पॉइंट आ जाएगा। एक बार क्यू पॉइंट आ गया तो पी प्लस आर का आधा बराबर क्यू प्लस एस का आधा। तो दो क्वेश्चंस को मिक्स कर लिया, पैरेललोग्राम की प्रॉपर्टी और लाइट की रिफ्लेक्शन वाली प्रॉपर्टी। नेक्स्ट पर आते हैं प्रोबेबिलिटी के ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन देखे गए हैं इस इन शिफ्ट्स में जिनको क्वाड्रेटिक के साथ मिक्स किया गया है। तो बोल रहा है टेट्राहेड्रल डाइस है, तो जैसे अपन जिससे खेलते हैं वो क्यूबॉइड या क्यूब होता है, उसमें 6 फेसेस होते हैं, टेट्राहेड्रन में 4 होते हैं। तो जब अपन डाइस चलते हैं तो वो किसी ट्रायंगल पे लैंड करेगा, तो आपको उसके 3 फेसेस दिखते हैं एक टाइम पर, और उन तीनों फेसेस के आउटकम को ये ए बी और सी बोल रहा है। तो पूछ रहा है क्या प्रोबेबिलिटी है कि इसके रियल रूट्स हो, मतलब इसका डी ग्रेटर देन और इक्वल टू 0। और मान लो आपको 3 फेस दिख रहे हैं ऊपर, तो अब, अब कोई रिपीट तो होगा नहीं, हर एक के पास 4 ऑप्शन थे, तो पहले फेज पे 4 ऑप्शन है, फिर अगले वाले पे 3 है, फिर अगले वाले पे 2 है, तो टोटल आपके पास कितने ऑप्शंस अवेलेबल हैं, 24, जो आपको ऊपर 3 दिखेंगे वो। अब ऐसे 3 दिखने चाहिए कि जो हमारा बी स्क्वायर है वो ग्रेटर देन इक्वल टू हो जाना चाहिए 4ac। ये इंपॉर्टेंट बात है कि B square should be greater than equal to 4ac, और सारे डिस्टिंक्ट होंगे, सेम नहीं हो सकते। जो सारे के सारे हैं वो डाइस हैं, अब एक डाइस पे 2 बार 3 तो आएगा नहीं, तो इसलिए अब यहाँ पर जितने भी हमारे पास इसके केस के अंदर आउटकम आएंगे वो सारे डिफरेंट होने चाहिए। तो अब उसके आपको यहाँ पे केसेस बनाने पड़ेंगे, जैसे ए, ये बी, ये सी है, तो आपने ए को रख दिया 1, तो B square greater than equal to बन गया आपके पास 4 इंटू सी। अब सी को आप वापस 1 नहीं रख सकते, तो सी को जैसे आपने रख दिया मान लो 2, One into two, four into one into two eight, तो बी हो जाएगा थ्री, है ना। या one into two into four eight है तो बी आप फोर भी ले सकते हो। ऐसे केसेस बनाने बेटा, जैसे ए को आपने टू ले लिया, सी को भी आपने वन ले लिया, तो फिर से बी थ्री हो जाएगा, टू वन पे यहाँ पे फोर आ जाएगा, ठीक है। या फिर अगर आपने मान लो दोनों को टू टू लिया तो four into two into two sixteen होता है, तो बी को बराबर होने के लिए फोर ही होना पड़ेगा। और, और कौन सा ऑप्शन हो सकता है, थ्री वन वाला ले सकते हैं, जैसे बी को ले लिया फोर, ए को ले लिया थ्री, सी को ले लिया वन, या उसका उल्टा। तो ये वाले जो सारे ऑप्शंस होंगे अपने पास, ये अपन ले सकते हैं। देख लेना बस कोई केस अपन ने रिपीट नहीं कर दिया हो या कोई केस अपन ने गलत नहीं ले लिया हो, बाकी तो सारे कोई प्रॉब्लम है नहीं। और फिर डिवाइड कर देंगे ट्वेंटी फोर के साथ। तो इन्होंने सिक्स केसेस बनाए ऐसे, आप भी केसेस बना के देखना इनके केसेस से अपने केसेस ज़्यादा क्यों आ रहा है। अपन ने टू फोर टू भी ले लिया, अच्छा इन्होंने इक्वल वाला केस नहीं लिया, तो फिर इक्वल वाला नहीं ले रहे हैं तो रियल डिस्टिंक्ट लिखना चाहिए था भाई। अगर रियल डिस्टिंक्ट होगा तो छह ही केस बनेंगे, फिर मैं टू फोर टू नहीं ले पाऊंगा। रियल में तो बी स्क्वायर और फोर ए सी भी बराबर। अच्छा ये मेरा इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि मैंने ये दोनों सेम ले लिए, सेम नहीं लेने, सब पे डिस्टिंक्ट आएंगे तो छह केस टोटल अपॉन ट्वेंटी फोर। तो ये प्रोबेबिलिटी को क्वाड्रेटिक से मिक्स कर दिया। नेक्स्ट पे आते हैं, circle passes through zero comma zero and one comma zero touches the circle this, then locus of its center is. तो ये तो <laughs> आई थिंक स्ट्रेट फॉरवर्ड है। सेंटर को मान लो एच कॉमा के, अब जीरो कॉमा जीरो जो है ये इसके ऊपर है तो इसका डिस्टेंस जो होगा सेंटर से ही हो जाएगा root h square plus k square, ठीक है। तो ये इसका रेडियस है पहले वाले सर्कल का, आर वन बोल देते हैं। आर टू दूसरे सर्कल का रेडियस है थ्री, और ये दोनों एक दूसरे को टच कर रहे हैं तो सी वन सी टू बराबर क्या होगा, या तो R one plus R two या R one minus R two. तो इसका सेंटर क्या है, इसका सेंटर जीरो जीरो ही है, तो दोनों सेंटर्स के बीच का डिस्टेंस है ये ऐसा। अब अगर मैं इसको R one plus R two करूंगा तब तो थ्री बराबर जीरो आ जाएगा, ये कट जाएंगे, तो इसलिए मैं इसको R two minus R one कर देता हूँ, तो ये बन जाएगा मेरे पास R two minus R one, internally touch करने वाली कंडीशन लगा रहा हूँ। अब लेफ्ट साइड भेज के बेटा स्क्वायरिंग कर दूंगा तो h square plus k square nine by four आ जाएगा, जो कि सर्कल है। तो फिर से आसान सवाल था। नेक्स्ट पे आते हैं, फोर्थ क्वेश्चन वेक्टर्स का है। वेक्टर्स के काफी क्वेश्चन आए हैं इस बार। तो वैल्यू ऑफ अल्फा और मॉड सी स्क्वायर, ये दो चीजें पूछी है। A plus B C vector है, मतलब basically mod of A plus B किसके बराबर है, mod of A minus B. दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर देंगे तो दोनों तरफ स्क्वायरिंग करेंगे तो आएगा mod A square mod B square plus two times A dot B, ये लेफ्ट में आएगा, राइट में क्या आएगा, mod A square plus mod B square minus two times A dot B. अब mod A square mod B square तो कैंसिल हो जाएगा, four times A dot B आ रहा है और वो भी जीरो आ रहा है, मतलब ए और बी वेक्टर्स परपेंडिकुलर है, यानी कि इनका जो डॉट है two alpha plus twenty plus thirty ये जीरो कर देंगे तो अल्फा की यहाँ से अपने पास वैल्यू आ जाएगी। एक बार अल्फा आ गया तो सी वेक्टर आ गया, और सी वेक्टर आ गया तो यही उसका मॉड्यूलस है जो आप अभी निकाल सकते हो, mod A square plus mod B square. तो इजी सवाल था। नेक्स्ट पर आते हैं, तो कॉम्प्लेक्स नंबर का सवाल है और इसके अंदर बोल रखा है कि ए इंटरसेक्शन बी के अंदर कितने ऐसे कॉम्प्लेक्स नंबर्स होंगे और उनके मॉड्यूलस का स्क्वायर करके उनका सम बताना है। और जो भी z ले रहे हैं उसमें कंडीशन ये है कि a और b दोनों उसके x और y कोऑर्डिनेट जो हैं वो इंटीजर्स भी होने चाहिए और इन दोनों को सेटिस्फाई करने चाहिए दोनों को। तो पहला वाला तो mod z minus one less than equal to one, ये तो सर्कल हो गया बेटा, इसका सेंटर वन कॉमा जीरो है, रेडियस इसका क्या आ जाएगा वन, और इसके अंदर वाला हिस्सा हमें लेना है। दूसरा जो है वो है z minus five iota less than equal to mod z minus five, तो ये लाइन के नीचे का रीजन हो जाएगा, है ना। अगर इक्वल होता तब तो अपन परपेंडिकुलर बाइसेक्टर बना देते, किस किस का, जीरो कॉमा फाइव का, फाइव कॉमा जीरो का, उनके बीच के अंदर का ये हिस्सा आ जाता। लेकिन अब ये लेस देन इक्वल टू है। अच्छा एक सेकंड, डेटा सही है क्या इनका, क्योंकि ये फाइव लिया हुआ है इन्होंने, डायग्राम में इन्होंने कुछ और लिया हुआ है। चलो ठीक है, कोई नहीं, हम इक्वेशन निकाल लेते हैं एक बार। तो परपेंडिकुलर बाइसेक्टर निकालना आता है अपन को, या फिर आप x प्लस आयोटा वाई रख के स्क्वायरिंग भी कर सकते हो दोनों तरफ, है ना। तो zero comma five, five comma zero से ऐसे निकाल सकते हो, या फिर आप परपेंडिकुलर बाइसेक्टर भी कर सकते हो। तो मिड पॉइंट से जाएगा five by two, five by two, इसका स्लोप माइनस वन है तो लाइन का वन हो जाएगा। तो y minus five by two upon x minus five by two बराबर वन। तो आई थिंक y बराबर x, ये तो आ रही है लाइन, और y बराबर x जो जाएगी वो ओरिजिन से जाएगी सर्कल को कट करते हुए। अब रीजन वो लेना है जो z माइनस फाइव से दूर हो, यानी कि x एक्सिस से दूर फाइव आयोटा के नजदीक। तो वही इन्होंने भी डायग्राम के अंदर लिया है कि यहाँ से लाइन पास करा दी y बराबर x, ये जो आपका सर्कल था, सर्कल की क्या इक्वेशन थी, x माइनस वन का स्क्वायर y का स्क्वायर बराबर वन। इसमें भी इन्होंने x बराबर y रख दिया, x बराबर y रखोगे तो ये दो पॉइंट आ जाएंगे जीरो जीरो वन जीरो, और इसके लेफ्ट वाला पोर्शन मतलब इसके ऊपर वाला बराबर हो या ऊपर हो दोनों चलेंगे, क्योंकि आई थिंक इक्वल टू लिखा हुआ है क्वेश्चन में, है ना। इधर भी लेस देन इक्वल टू, इधर भी लेस देन इक्वल टू। तो इसके लिए लाइन के ऊपर की तरफ सर्कल के अंदर उनकी बाउंड्री इंक्लूडेड कितने इंटीग्रल पॉइंट्स हैं ये अपन को इसके अंदर यहाँ पर फाइंड आउट करने की जरूरत थी। तो एक जीरो जीरो आएगा, ये वन जीरो नहीं होगा, सॉरी ये वन वन होगा। तो एक जीरो जीरो आएगा, एक वन वन आएगा। अब बेटा इनके बीच में कोई हो नहीं सकता, इधर भी कोई नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि ये वन वन है, तो ये वाला पॉइंट हो जाएगा जीरो वन। तो जीरो वन से वन जीरो के बीच में कोई कोऑर्डिनेट आएगा नहीं इंटीजर, जीरो वन से वन वन के बीच में भी कोई नहीं आएगा, तो इसके बीच में कोई इंटीजर नहीं है। दो ही इंटीजर है जो इनके ऊपर है, एक जीरो जीरो और एक वन वन, दोनों का मॉड निकाल के स्क्वायर ऐड कर देंगे। ठीक है, सिक्स्थ वाला सिंपल सवाल है, यहाँ पर अपन को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है और ये सारे टर्म्स एपी जैसे हैं, तो इनके बीच का गैप डी है, तो अपन पूरे को पहले क्या कर देंगे, डी से मल्टीप्लाई, वीएन मेथड फ्रैक्शंस में स्प्लिट करते हो, डी से मल्टीप्लाई किया तो डी से क्या करना पड़ेगा आपको, डिवाइड भी करना पड़ेगा। अब इस वाले डी को आप लिख सकते हो वन प्लस टू डी और वन प्लस डी का डिफरेंस, यानी ये स्प्लिट हो जाएगा one upon one plus D minus one upon one plus two D.
अगला वाला जो d है इसको आप लिख सकते हो one plus three d minus one plus two d, तो ये स्प्लिट हो जाएगा one upon one plus two d minus one upon one plus three d, और अब अगला one upon one plus three d one upon one plus four d, ऐसे चलता जाएगा लास्ट तक, जब अपन वन प्लस नाइन डी और वन प्लस टेन डी के अंदर भी इसको क्या कर देंगे स्प्लिट। तो ये सारे के सारे टर्म्स जो हैं ये आपस में कैंसिल हो जाएंगे, सिर्फ बाहर एक डी बचेगा और अंदर क्या बचेगा यहाँ पे फर्स्ट टर्म बचेगा और माइनस में आपके पास लास्ट टर्म बचेगा, और इसकी वैल्यू जो है ये अपन को वन के बराबर दे रखी है। तो अब आप एलसीएम लेंगे तो ऊपर आपके पास आ जाएगा नाइन डी जो इस डी से कट जाएगा। तो अब आपको यहाँ पे ये क्वाड्रेटिक सॉल्व करनी है और वो वाला रूट लेना है आपको जिसके अंदर d जो आ रहा है वो पॉजिटिव आ रहा है, क्योंकि क्वेश्चन में बोल रखा है d is positive, फिर फिफ्टी डी की वैल्यू कैलकुलेट कर देंगे आप। तो स्प्लिटिंग करना था सीक्वेंस एंड सीरीज में जैसे अपन करते थे। <clears throat> नेक्स्ट कंटिन्यूटी बोली, इस बार ये <clears throat> इस शिफ्ट में ये वाले सवाल बहुत आए हैं किसी पॉइंट पे कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी वाले। पाई बाई टू पे कंटिन्यूस बोला है, तो पाई बाई टू पे तो वैल्यू ए माइनस एट है। अच्छा पाई बाई टू माइनस पे स्टैंडर्ड लिमिट बना दो, यहाँ ऊपर सेवन एक्स से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो और एट एक्स के लिए एट एक्स से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दो। तो tan seven x by tan, अच्छा पाई बाई टू पे है, ओके जीरो नहीं है सॉरी, तो पाई बाई टू अगर अपन रखें तो पाई बाई टू पे क्या जाएगा, टेन में अगर अपन पाई बाई टू रखें जो पावर है तो पाई बाई टू बन जाएगा टेन फोर पाई और नीचे बन जाएगा, अभी मेरी जैसी गलती कई जनों ने भी करी होगी तो थोड़ा लिमिट किस पॉइंट पे लग रही है उस पर केयरफुल रहना स्टैंडर्ड लिमिट लगाने से पहले। तो tan seven pi by two infinite की तरफ जाएगा, not defined, tan four pi zero जाएगा, zero upon infinite is zero, उसी की तरफ जाएगा, तो एट बाई सेवन की पावर जीरो विल बी वन। तो ए माइनस एट तो स्ट्रेट फॉरवर्ड आपके पास आ जाएगा वन के बराबर। अब इसके लिए रही बात इसकी, तो यहाँ पर अगर अपन देखेंगे तो मैं फिर से स्टैंडर्ड लिमिट में नहीं गड़बड़ करना चाहता, तो यहाँ पर अभी ये पाई बाई टू पे जैसे जा रहा है, इसके केस में अगर पाई बाई टू रखेंगे तो ये इनफाइनाइट जा रहा है और कॉट जो है वो जीरो जा रहा है, तो वन की पावर इनफाइनाइट वाली फॉर्म है बेटा। तो इसके अंदर क्या करते हैं, ई की पावर में ले जाते हैं, एफ एक्स में से अपन वन हटा देते हैं, एफ एक्स में से वन हटाने के बाद अपन क्या करते हैं, मल्टीप्लाई कर देते हैं जो भी रिमेनिंग होता है उससे, जी एक्स जो ऊपर होता है, तो कॉट एक्स टेन एक्स कट जाएंगे, ई की पावर में बचेगा बी बाई ए, और ए हमें पता है किसके बराबर है, एट के बराबर है, तो ई की पावर बी बाई एट आ गया और ये भी वन के बराबर होगा। तो यहां से अगर आप देखोगे तो बी को जीरो होना पड़ेगा, बी जीरो ही आ रहा है, कुछ मिस्टेक तो नहीं कर दी। पाई बाई टू पे कॉट एक्स का मोड है, जीरो की तरफ ही जाएगा और ये इन्फिनिटी जाएगा ऊपर वाला जो है, तो ई की पावर में वैसी वाली फॉर्म बन रही है हमारे पास। तो अब ये ए माइनस एट या ये वन के बराबर तो तभी जाएगी जब बी जीरो हो जाए, ए और ए नाइन हो जाए, तो बी जीरो ए नाइन पे तो एट्टी वन आ रहा है, इन्होंने हंड्रेड क्यों दिया, एक सेकंड सोल्यूशन देख लेते हैं।
तो बी जीरो आ गया, ए नाइन, अच्छा आंसर में एट्टी वन लिखा है, ऊपर हंड्रेड कर दिया। तो ये सिंपल था, स्ट्रेट फॉरवर्ड था। अच्छा ये डायरेक्ट आइडेंटिटी है, बड़ा ही आसान सवाल है। Cos theta sixty plus theta sixty minus theta, पता है आपको क्या होता है, ये होता है cos three theta by four और less than equal to one by eight, मतलब कि cos three theta is less than equal to half, ये आ गया। अब बोल रहा है find the sum of values of theta for which cos three theta is maximum. तो cos three theta maximum कब होगा, हाफ पे, मतलब cos three theta बराबर हाफ, ये सॉल्व करना है। इंटरवल देना चाहिए था कुछ, ऐसे तो इनफाइनाइट हो जाएंगे जो ऐड करने। तो जनरल सॉल्यूशन लिख लो, ये हो जाएगा थ्री थीटा बराबर two n pi plus minus alpha, half होता है पाई बाय थ्री पे, ऐसा। अब थ्री से डिवाइड कर देंगे तो ये सारे सॉल्यूशंस आ रहे हैं, two n pi by three plus minus pi by nine. तो जैसे एन को जीरो रखा तो पाई बाय नाइन, वन रखोगे तो two pi by three minus pi by nine, two pi by three plus pi by nine, फिर four pi by three minus pi by nine, four pi by three plus pi by nine. तो इनको लिखना चाहिए था कि किस इंटरवल में, इन्होंने जीरो से टू पाई के बीच में निकाले, बट क्वेश्चन में I think ये तो मेमोरी बेस्ड है, वहां गिवन होगा किस इंटरवल में हमें चाहिए। Next simple direct homogeneous equation का सवाल है, तो यहाँ से dy by D x की वैल्यू आ रही है आपके पास five x y upon x square plus y square. तो बेटा यहाँ पे क्या करना है, सिंपल कुछ नहीं, y बराबर क्या रख देंगे अपन, we x. तो लेफ्ट साइड में आ जाएगा अपने पास v plus x dv by d x, और y बराबर we x ऊपर और नीचे रखेंगे तो five v upon one plus v square बन जाएगा। अब इसको अपन एक तरफ भेजेंगे और अब ये बाय ये सेपरेट हो जाएंगे वेरिएबल, तो x dv by d x उधर भेजेंगे तो I think four v minus v cube आ रहा है। कैलकुलेशन एक बार देख लेंगे वापस, तो ये बन जाएगा dv के साथ ऊपर one plus v square d v और नीचे v कॉमन ले लेंगे तो I think partial fractions में टूट रहा है v two minus v two plus v, तो आप पार्शियल फ्रैक्शन लगा के इनडेफिनेट इंटीग्रेशन करना आई थिंक अपन सभी को आता है। तो होमोजीनस का डायरेक्ट क्वेश्चन आ गया एनसीईआरटी लेवल, है ना। तो ये इंपॉर्टेंट था कि अपन एनसीईआरटी वाले कंसेप्ट को कम से कम ध्यान रख के जाएं एग्जाम में। अब बोल रहा है maximum area of a line, ये ऐसा ऑलरेडी आ चुका है यार, सेम ही शिफ्ट सेशन टू में ही अलग अलग शिफ्ट में क्वेश्चन रिपीट कर दोगे तो फिर तो क्या मजा आएगा यार। फोर कॉमा थ्री से लाइन जा रही है, इसका मैक्सिमम एरिया पूछा है, तो मान लो ये एक्स इंटरसेप्ट ए है, वाई इंटरसेप्ट बी है, तो एरिया हाफ ए बी हो जाएगा। इसका डिफरेंशिएशन करने के लिए मुझे ए और बी में रिलेशन चाहिए, तो अपन x by a plus y by b ये ले लेंगे किसके बराबर वन, और फोर कॉमा थ्री से पास कर देंगे इस लाइन की इक्वेशन को इंटरसेप्ट फॉर्म वाली, तो यहाँ से आपके पास b की वैल्यू आ जाएगी। इस b की वैल्यू को अपन लिख सकते हैं three upon four by a minus one, तो एलसीएम ले लेंगे अगर तो three by two I think बाहर आएगा और ऊपर आ जाएगा अपने पास a square upon four minus a, जिसका डिफरेंशिएशन जीरो कर सकते हैं। इसको ए एम एच एम से भी कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा सोचना पड़ेगा कि कैसे करना है, तो आप ट्राई करें और मुझे कमेंट्स में बताएं कि क्या आप ए एम एच एम से करने में इसको सक्सेसफुल रहे हैं, अदरवाइज तो डिफरेंशिएशन ही जीरो करने का ऑप्शन बचता है।
नेक्स्ट भी स्टैंडर्ड इंटीग्रल है, ऑप्शन में भी हिंट दे दिया साइन एक्स कॉस एक्स और एक्स से करना है, मतलब पूरे को साइन एक्स कॉस एक्स में कन्वर्ट कर दो और एलसीएम ले लो। तो ये बन जाएगा ऊपर two cos x plus sine x का इंटीग्रल और नीचे बन जाएगा बेटा अपने पास three cos x plus sine x का इंटीग्रल। अब जब नीचे भी साइन एक्स कॉस एक्स में लीनियर होता है, ऊपर भी साइन एक्स कॉस एक्स में लीनियर होता है, तो जो न्यूमरेटर होता है अपने पास, जो इस केस में है two cos x plus sine x, इसको अपन लिखते हैं ए टाइम्स डिनोमिनेटर इस तरह से, और प्लस बी टाइम्स डिनोमिनेटर का डिफरेंशिएशन, ताकि एक पार्ट तो कट हो जाए और वन का इंटीग्रेशन बन जाए एक्स, जो कि यहाँ पे बना हुआ है, और दूसरे पार्ट में नीचे अगर t है तो अपन को ऊपर मिल जाए dt, और dt by T का इंटीग्रेशन होता है ln t, जो कि यहाँ पर बना हुआ है। तो अब इसके केस के अंदर अपन को यहाँ पे a और b कैसे निकालें, कोफिशिएंट कंपेयर कर लोगे। cos x का इधर टू है, राइट साइड के अंदर आ जाएगा थ्री ए प्लस बी, ये हो गया टू। फिर sin x का अगर लेंगे तो यहाँ पर वन है, राइट साइड के अंदर आ जाएगा अपने पास a और माइनस के अंदर आ जाएगा हमारे पास थ्री बी। अब इसको अपन को सॉल्व करना है, है ना, तो अगर अपन इसको सॉल्व करेंगे और सॉल्व करके अगर अपन इसके केस के अंदर इसकी वैल्यू निकालेंगे तो वहां से हमारे पास ए आ जाएगा और बी आ जाएगा। तो वहां से क्या वैल्यू आएगी, I think seven by ten और माइनस वन बाई टेन ऐसी कोई आएगी, और फिर आप इसको अलग अलग इंटीग्रेट कर सकते हैं। तो सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड तरीका था और इजी सा क्वेश्चन था। Next area under the curve है, इसका तो एक सवाल आता ही आता है, ये भी एनसीईआरटी जैसा ही सवाल है। X square plus y square equal to five, ये एक सर्कल है रेडियस फाइव का, और वाई स्क्वायर बराबर फोर एक्स जो एक स्टैंडर्ड पैराबोला बन गया। तो दो टुकड़े करता है ये पैराबोला, एक बड़ा वाला और एक छोटा वाला। हमें बोल रहा है कि part of the circle, smaller part of the circle cut by parabola, यानी कि ये वाला। तो सिमेट्रिक है, ऊपर वाला निकाल के डबल कर लेते हैं। तो पहले ये पॉइंट निकालोगे, वाई स्क्वायर को फोर एक्स डाल के इसमें पुट करोगे, फर्स्ट क्वाड्रेंट में आएगा तो एक्स पॉजिटिव वन वाला लेंगे, माइनस फाइव वाला आएगा वो रिजेक्ट हो जाएगा। तो ये वन कॉमा टू है, तो ये जीरो है और ये रूट फाइव है। तो अपन क्या करेंगे, टू टाइम्स कर देंगे, फर्स्ट क्वाड्रेंट में इंटीग्रेट करते हैं जीरो से वन, इसमें तो पैराबोला का इंटीग्रेशन करना है, ऊपर वाली ब्रांच लेंगे टू रूट एक्स वाली है ना, तो y को लिख दिया two root x plus one से लेकर रूट फाइव में जाओगे तो सर्कल की भी ऊपर वाली ब्रांच लेंगे root five minus x square, इन दोनों को इंटीग्रेट करके डबल कर देंगे। तो बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड और सिंपल सवाल था, हो सकता है कुछ जनों को तो आंसर याद भी हो या शॉर्टकट भी याद हो इसका। नेक्स्ट वाले पर आते हैं, तो ये बोल रहा है कि इफ ये एक इक्वेशन दे दी, is a parabola passing through one comma zero then vertex of parabola satisfy. तो वर्टेक्स निकालना है इस पैराबोला का, तो अपन यहाँ पे dx से मल्टीप्लाई करके इंटीग्रेट कर लेते हैं, क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर कुछ भी नहीं है।
और फिर भी मैं जिससे भी पूछ रहा हूँ सब जने यही बोल रहे हैं कि शिफ्ट टफ आई है, पता नहीं ऑनलाइन नहीं दिख रही शिफ्ट टफ, पेपर में ही वहीं पर दिखती है शिफ्ट टफ और लेंदी, यहाँ सॉल्व करते हैं तो नहीं दिखती, बट हाँ वहाँ दिख जाती है। तो y square by two plus three x और बराबर में आ जाएगा two y plus c. C निकालने के लिए बेटा वन कॉमा जीरो रखना है, तो x को वन रखोगे y को जीरो रखोगे तो आई थिंक c की वैल्यू थ्री आ जाएगी। अब अपन थोड़ा सा ट्रांसपोज करेंगे तो y square minus four y और ये आ जाएगा minus six x plus six के बराबर, और दोनों तरफ अपन को क्या कर देना है इसके केस के अंदर, दोनों तरफ अब अपन इसमें ऐड कर देंगे फोर, इधर भी फोर ऐड कर देंगे और इधर भी फोर ऐड कर देंगे, तो यहाँ y माइनस टू का होल स्क्वायर बन जाएगा। और लेफ्ट साइड के अंदर अगर अपन माइनस सिक्स कॉमन ले लेंगे तो माइनस सिक्स कॉमन लेने पे x plus ten by three आ जाएगा, टेन बाई थ्री आ रहा है नहीं, टेन बाई सिक्स आ जाएगा। तो वर्टेक्स आ रहा है x coordinate minus ten by six, y coordinate two, तो माइनस टेन बाई सिक्स यानी minus five by three comma two vertex आएगा। अब ऑप्शन में पुट करके चेक कर लेंगे। तो अभी भी बेटा थर्टीन क्वेश्चन हो गए इस, इस पेपर में, लेंदी क्वेश्चन की तलाश कर रहा हूँ, <laughs> जरूर मिलेगा एंड तक जाते जाते, बने रहो मेरे साथ। तो अल्फा बीटा दे दिया और वो इक्वेशन पूछे जिसके ये रूट्स हैं, तो अब यहाँ पे कोई ट्रांसफॉर्मेशन नहीं लगा सकते, आपको इन दोनों का सम और इनका प्रोडक्ट ही चाहिए। तो दो वैल्यू निकाल लो, एक अल्फा की पावर फोर प्लस बीटा की पावर फोर और एक अल्फा की पावर सिक्स प्लस बीटा की पावर सिक्स। तो अब यहाँ पर क्या है ना, अल्फा प्लस बीटा पता है, अल्फा प्लस बीटा किसके बराबर है, टू रूट टू के, और अल्फा बीटा बराबर है वन के। तो alpha square plus beta square अपन सबको आता है, ये होता है अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two times alpha beta. तो alpha square plus beta square हो गया सिक्स। अब अल्फा की पावर फोर प्लस बीटा की पावर फोर को अपन को क्या लिखना है, इसको अपन लिख सकते हैं अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर का whole square minus two times alpha square beta square. तो ये जो भी आपने सिक्स निकाला है इसको यहाँ पे रख दो, सिक्स का स्क्वायर आ जाएगा थर्टी सिक्स और अल्फा बीटा वन है तो थर्टी सिक्स माइनस टू ये आ जाएगा अपने पास थर्टी फोर। तो एक रूट तो है थर्टी फोर। दूसरा अल्फा की पावर सिक्स प्लस बीटा की पावर सिक्स है, इसको होल क्यूब से कर लेते हैं, तो अपन इसको लिख सकते हैं alpha square plus beta square का whole cube minus three times alpha square beta square into alpha square plus beta square, a plus b whole cube minus three a b a plus b, a cube plus b cube के लिए मैंने ये यूज कर लिया। आप दूसरी आइडेंटिटी भी लगा सकते हो, तो यहाँ सिक्स रख देंगे तो सिक्स का क्यूब हो जाएगा टू हंड्रेड सिक्सटीन माइनस थ्री के साथ अल्फा स्क्वायर बीटा स्क्वायर तो वन है और alpha square plus beta square जो आपने निकाला था वही, तो ये आ जाएगा सिक्स। तो एटीन हटा देंगे टू हंड्रेड सिक्सटीन में से, तो ये आई थिंक वन नाइनटी एट बचेगा और अपॉन में ये सिक्स है, ये मत भूलना, तो सिक्स से डिवाइड करोगे तो थर्टी थ्री, तो एक रूट थर्टी फोर एक thirty three, sum of root sixty seven product of root one one two two आ जाएगा, डी ऑप्शन आंसर आ जाएगा। तो सिंपल था, बस आइडेंटिटीज अप्लाई करेंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15 है, तो कोनिक के अंदर अब ये एसेंट्रिसिटी और लेटस रेक्टम से आगे बढ़ ही नहीं रहे, पता नहीं कैसा घबरा गए नॉर्मलाइजेशन के नाम पे, क्या खौफ हो गया, भूल ही गए कि टेंजेंट नॉर्मल की भी कोई चीज होती थी। खैर कोई नहीं, एडवांस में तो सब कुछ आएगा। तो f of g of ten निकालना है, ये चीजें भी ऐसी बेकार बेकार निकलवा रहे हैं। जी ऑफ टेन क्या हो जाएगा, ten upon ten minus nine, ये वन, और एफ ऑफ वन क्या हो जाएगा, वन माइनस एट यानी माइनस सेवन, तो ए माइनस सेवन है, मॉड ए जो होगा ये सेवन आ जाएगा, तो एक्स स्क्वायर बाई सेवन, यानी हमारा एलिप्स का ए स्क्वायर हो गया सेवन। बी के लिए जी ऑफ एफ ऑफ थ्री है, तो एफ ऑफ थ्री अगर इसमें डालोगे तो नाइन माइनस एट फिर से वन आएगा, और जी ऑफ वन अगर इसमें डाल रहे हैं तो अब कैलकुलेशन गंदी कर देंगे, कुछ भी निकलवा देते हैं। एफ ऑफ थ्री आ रहा है one, g of one I think one upon minus eight आ रहा है, और मॉड ले लेंगे तो बी स्क्वायर अपना वन बाई एट आ जाएगा। तो अजीब सी आ रही है चीजें। तो एल आर होती है two times b square by a, है ना, हॉरिजॉन्टल एलिप्स है, ए स्क्वायर बड़ा है, इनका अलग आ रहा है यार, ए बराबर 92 आया, मेरा तो ए अच्छा नहीं आया था, कैलकुलेशन में तो गलती नहीं कर दी। G O f of g of ten था, जी ऑफ टेन अपने पास आया था, अच्छा मैंने कैलकुलेशन में गलती कर दी, जी ऑफ टेन अपने पास आया था ten upon ten minus nine, तो टेन आया था, मैंने वन ले लिया, और ten square minus eight ninety two आ रहा है, हाँ, तो मेरी कैलकुलेशन मिस्टेक है। फिर मॉड बी, तो मॉड बी में भी गलती करी क्या, एफ ऑफ थ्री क्या आ रहा था, नाइन माइनस एट वन आ रहा था, ये बी तो गंदा ही आ रहा है, इनका बी क्या है, g of f of three, हाँ इनका यही आया। अब ये ऐसा बेकार कोनिक बना है यार, और इसकी एसेंट्रिसिटी निकलवा रहे हैं, तो एसेंट्रिसिटी ई स्क्वायर चाहिए एल स्क्वायर चाहिए, तो ई स्क्वायर होता है one minus b square upon a square. अब ये वही है <laughs> कैलकुलेशन के अंदर जान खाएंगे, तो ये ई स्क्वायर आ गया। एल आर निकालना है तो एल आर हो जाएगा two b square upon a, a हो जाएगा रूट नाइन्टी टू, ये एल आर हो गया, ये ई स्क्वायर हो गया। तो कैलकुलेशन कचरा कर दी बिल्कुल ही, कोई मतलब ही नहीं रहा इस सवाल में। ये जरूर 21 मुझे ठीक लगा क्योंकि इसमें रिमाइंडर के लिए दो बार अप्लाई करना पड़ेगा, जैसे 428 को इससे डिवाइड करना है तो पहले बेटा आप इसको लिख लो 420 प्लस एट और पावर में है 2024, तो 420 जो होता है ना ये 21 से डिविजिबल होता है, 21 इंटू ट्वेंटी, इसलिए मैंने ऐसा लिखा है। तो इसकी सारी पावर जो है वो डिवाइड हो जाएगी 21 से, लास्ट वाले को छोड़ के। लास्ट में हमारे पास क्या बचेगा 8, यानी 8 की पावर 2024 बचेगा, उसके अलावा बाकी सारी की सारी चीजें जो है वो डिवाइड हो जाएंगी। अब 8 को आप क्या लिख सकते हो, आप इसको लिख सकते हो 64 की पावर 1012, एक 2 अंदर ले लिया, अब ये 63 प्लस 1 हो जाएगा, तो 63 वापस 21 थ्री होता है, इसकी सारी पावर्स डिवाइड हो जाएंगी 21 से, लास्ट वाले को छोड़ के। लास्ट में 1 की पावर 1012 है, है ना, उसकी वैल्यू तो हमारे पास 1 ही आएगी। तो ये दो स्टेप्स में होने वाला रिमाइंडर का अपना सवाल था।
नेक्स्ट वाला थोड़ा सा लेंदी लग रहा है, डिटर्मिनेंट है दो अलग अलग चीज़ों का और उसमें एम और एन चाहिए। तो यहाँ से पहले इसको सॉल्व करते हैं, तो पहले ये थ्री बाहर आ जाएगा, तो थ्री बाहर आएगा तो ये बन जाएगा थ्री क्यूब। अब अंदर एडजॉइंट ऑफ दिस है तो ये आ जाएगा डिटर्मिनेंट, जो भी एडजॉइंट के अंदर होता है वो अंदर ही रहता है, और इसकी पावर में आ जाएगा थ्री माइनस वन जो कि होता है टू। अब टू बाहर लेंगे, टू क्यूब और स्क्वायर लगा हुआ है तो थ्री क्यूब के साथ टू की पावर सिक्स बाहर आ जाएगा, अंदर बचेगा एडजॉइंट ऑफ ए जो कि वापस डिटर्मिनेंट ए का स्क्वायर होगा और बाहर एक और स्क्वायर, तो ये ऐसा बन गया और इसको अपन इससे बराबर कर देंगे। तो यहाँ से आपके पास डिटर्मिनेंट ए की पावर फोर आ जाएगी, टू क्यूब से उधर ले जाके डिवाइड कर दो और थ्री क्यूब से भी उधर ले जाके डिवाइड कर देंगे, तो टू की पावर माइनस नाइनटीन, थ्री की पावर माइनस थर्टीन आ रहा है, इन्होंने कुछ और ही दिया, खैर जो भी है ऐसा कुछ आ रहा है, कैलकुलेशन देखनी पड़ेगी बाद में, है ना। उधर ले जाके हमने डिवाइड कर दिया दोनों को। फिर यहाँ पर आएंगे तो इधर भी थ्री क्यूब बाहर आएगा, एडजॉइंट ऑफ टू ए जो होगा वो हो जाएगा डिटर्मिनेंट टू ए की पावर एन माइनस वन, इसमें से फिर से टू बाहर आएगा तो टू क्यूब इंटू स्क्वायर में है तो टू की power six determinant of A square, ये बराबर हो जाएगा टू की पावर एम थ्री की पावर एन की। तो यहाँ से डिटर्मिनेंट ए स्क्वायर उठाकर यहाँ पर पुट कर देंगे, वहां से मतलब रूट ले लेना, तो टू की power minus nine point five, three की पावर माइनस सिक्स पॉइंट फाइव वो यहाँ पुट कर देंगे और फिर वो यहाँ पर इसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो दोनों तरफ टू की और थ्री की पावर बराबर कर देंगे। तो कैलकुलेशन अननेसेसरी है बट हाँ क्वेश्चंस डिफिकल्ट नहीं है इसके अंदर भी। ये भी कैलकुलेटिव ही है, एफ ऑफ वन है तो आप पहले वन रख देंगे, three A plus B plus C plus forty one, ये आ गया फोर्टी वन, तो फोर्टी वन फोर्टी वन कैंसिल हो जाएंगे। फिर F dash one two, F dash करोगे तो nine A X square two B X plus C, अब इसमें आप वन रख दो तो nine A plus two B plus C ये आ जाएगा टू। फर्स्ट सेकेंड इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करोगे तो सी चला जाएगा। एफ डबल डैश लोगे तो eighteen A X plus two B आएगा, इसमें भी वन रख दो और इसकी वैल्यू आ रही है फोर के बराबर। तो पहले फर्स्ट सेकेंड इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करो, फिर ए और बी के अंदर two equation two variable solve करके लास्ट में सी निकाल लेंगे। तो ये था हमारा ट्वेंटी थ्री। इसमें डोमेन निकालना है तो आई थिंक ये तो आसान है, स्ट्रेट फॉरवर्ड है, ये इनइक्वालिटी सभी को आती है, बस माइनस वन से वन रखना है और सॉल्व करना है। तो पहले इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करेंगे, एक तरफ ले जाएंगे, वन ऐड करेंगे और क्या बोलते हैं नंबर लाइन बनाएंगे, है ना, तो वो सब अपन को आता है। तो एक ये वाली इनइक्वालिटी सॉल्व करके नंबर लाइन बना लोगे, फिर इसके केस के अंदर वन इधर ले आएंगे, सब्ट्रैक्ट करेंगे, फिर दूसरे केस में इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करके इसकी नंबर लाइन बना लेंगे। दोनों को कॉमन लेके हाँ डोमेन निकाल सकते हैं अपन आराम से। ट्वेंटी फिफ्थ, हाँ रिलेशन का भी एक सवाल हर शिफ्ट में आया इस बार, ये लेंदी है, ये आई थिंक इंटीजर में आता तो आप इसकी जगह कोई दूसरा अटेम्प्ट कर सकते थे, क्योंकि ए क्रॉस बी से A cross B, A cross B मतलब सिक्सटीन एलिमेंट से sixteen element pair wise relation है, ए वन बी वन से ए टू बी टू, और रिलेटेड होने के लिए दोनों का एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट बराबर होना चाहिए।
एक्स कोऑर्डिनेट दोनों जो आएंगे अपने पास वो ए वन और बी वन जो है वो तो आ रहे हैं हमारे पास कैपिटल ए से, और ए टू बी टू जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं कैपिटल बी से। उल्टा नहीं बोल दिया इन्होंने, चलो मान लेते हैं जो भी ये लिखते हैं उसी को सही मान लो। तो ए वन बी वन जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं ए से, और ए टू बी टू जो आ रहे हैं वो आ रहे हैं बी से, और A one plus A two बराबर होना चाहिए B one plus B two के बराबर। ए वन प्लस ए टू बराबर बी वन प्लस, ये उल्टा लिखा है यार इन्होंने, क्रॉस किया है तो ए वन ए टू आएंगे ना ए से, क्या मेमोरी बेस्ड कुछ भी बना दोगे memory based. A one A two है और बी वन बी टू, तो A one A two A से आएंगे ये वाले जो यहाँ पर हैं, इन्होंने केसेस भी बना रखे, केसेस भी उल्टे बनाए हैं, इन्हीं की डेफिनेशन ले लो अभी, कोई नहीं, एक्चुअल पेपर जब आएगा तब देख लेंगे इसको। तो ए वन ए टू से B one B two related है, तो ए वन ए टू दोनों इसमें मान लेते हैं, बी वन बी टू इसमें मान लेते हैं, अभी जो किया इन्होंने वही कर लेते हैं, बराबर आना चाहिए सम। तो जैसे two A one A two ले लिया, टू और सिक्स ये एट आ रहा है, बी वन बी टू कभी एट आ सकता है क्या? नहीं, तो ए वन ए टू ले लेते हैं अपन, टू सेवन ले लेते हैं, तो बी वन बी टू क्या हो जाएगा, थ्री सिक्स हो जाएगा, है ना, टू सेवन थ्री सिक्स। ऐसे ही केसेस लिए इन्होंने भी, उल्टा भी कर सकते हो, सेवन टू थ्री सिक्स, फिर जैसे two nine four seven, nine two seven four, तो ऐसे केसेस बनाए, तो टोटल ऐसे आई थिंक नाइन केसेस बने हैं। और थोड़ा सा गड़बड़ लग रहा है सवाल, बट बट कोई बात नहीं, चलने दो। ये ए टू इन्होंने यहाँ भी बोला था कि ए टू इससे लेंगे अपन बी से, अच्छा सेवन उल्टा नहीं कर पाएंगे हम, नहीं सही है सवाल, टू सेवन थ्री सिक्स है तो इसके केस के अंदर अपन सेवन इधर नहीं ले सकते क्योंकि सेवन ए में नहीं है ना, ए टू इन्होंने यहाँ से लिया है। एक्चुअल क्वेश्चन तो यही होगा, आएगा तब देखेंगे, बट अभी इन्होंने लिखा है उस मेमोरी बेस के हिसाब से सेवन ए टू इन्होंने बी से लिया है, बी वन ए से लिया है, तो ये वाली चीज़ थोड़ी सी गड़बड़ है। खैर केसेस बनाने तो एक बार क्वेश्चन मैंने समझा दिया, आप भी बनाना। तो ए वन बी वन में ए वन और बी वन इन्होंने लिखे हैं ए से आ रहा है ये वाला टू फोर सिक्स एट में से, और बी वन बी और ये वाले जो दूसरे हैं ए टू बी टू ये बी से आ रहे हैं, जबकि एक्चुअली ऐसा होना नहीं चाहिए, ए क्रॉस बी है तो ए वन और ए टू दोनों ए से आएंगे, बी वन बी टू दोनों बी से आएंगे। तो मैं इससे सेटिस्फाइड नहीं हूँ थोड़ा क्वेश्चन और उसकी लैंग्वेज से, तो ये ऐसा है। अच्छा ये आसान है, एफ एम प्लस एन बराबर F M plus F N होता है, तो डायरेक्ट हमने रिलेशन पढ़ा इसके अंदर एफ एक्स बराबर के एक्स डायरेक्ट लिख सकते हैं, और एफ वन वन है तो के बराबर वन हो जाएगा, तो एफ एक्स बराबर एक्स ही फंक्शन है, तो समेशन ये लैम्डा प्लस के ही बन गया। लैम्डा कांस्टेंट है, ट्वेंटी ट्वेंटी टू टाइम्स ऐड हो रहा है, तो ये हो गया ट्वेंटी ट्वेंटी टू लैम्डा। के जो है वन से ट्वेंटी ट्वेंटी टू में हो जाएगा N N plus one upon two, ये आ गया less than equal to twenty twenty two का स्क्वायर। तो एक ट्वेंटी ट्वेंटी टू तो हो जाएगा कैंसिल, फिर 2023 बाई टू उधर भेज के अगर अपन सब्ट्रैक्ट कर देंगे तो lambda less than equal to 2021 by two आ जाएगा, है ना। और 2021 बाई टू से जस्ट छोटा हो सकता है, इंटीजर 2021 बाई टू से जस्ट छोटा 1010 होता है, इंटीग्रल पूछा था तो ये आसान था। तो ओवरऑल ठीक ही है यार पेपर, मेंस में ऐसे ही आते हैं तो <laughs> कोई बात नहीं। तो कुछ नया सीखने को मिला हो अगर आपको तो लाइक या कमेंट कर सकते हो। नए हो आप चैनल पे तो आप सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि जेईई एडवांस की तैयारी हम डेली कर रहे हैं, पिछले 50 डेज से कर रहे हैं, अगले 50 डेज भी करते रहेंगे। तो प्लेलिस्ट है वो आपको I think नीचे मिल जाएगी डिस्क्रिप्शन के अंदर, तो फॉलो करें चैनल को। जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ 9 April Shift 2 की। तब तक के लिए थैंक यू एवरीवन।